हेलो दोस्तों, Bharatupdates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों यहाँ पर आज न्यूज़पेपर में एक न्यूज़ आई है एग्ज़ाम से रिलेटेड, तो चलिए देख लेते हैं क्या है ये। और हाँ, एक बार फिर से बता देता हूँ कि ये ऑफिशियल नहीं है, सिर्फ न्यूज़पेपर में भी आया है। वेबसाइट जो यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर कोई भी नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है, ठीक है। तो कोरोना का असर बदल सकती है डेट शीट, अभी बदली नहीं है, बदल सकती है डेट शीट। तीसरी बार टालनी पड़ेंगी परीक्षाएं, छठे सेमेस्टर में है चालीस हज़ार स्टूडेंट्स। तो अंडर ग्रेजुएट परीक्षाएं करवाने पर फिर संकट, शिक्षक गैर शिक्षक होम क्वारंटाइन, Hpu भी बंद, अब सरकार के फैसले का इंतजार। तो पूरी अपडेट हम यहाँ पर देखेंगे क्या इन्होंने यहाँ पे कहा है आपकी डेट शीट के बारे में, फर्स्ट ईयर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है तो आ, हम इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। चलिए देख लेते हैं पूरी न्यूज़ किस तरह से यहाँ पर रहने वाली है। तो दोस्तों ऐसा है कि ये तो न्यूज़पेपर में आया, ठीक है, ऑफिशियल अभी तक नहीं है, बट आप सभी को पता होना चाहिए कि क्या आजकल चल रहा है, ठीक है। तो अंडर ग्रेजुएट परीक्षा करवाने पर संकट क्यों? तो शिक्षक गैर शिक्षक जो है होम क्वारंटाइन है, ठीक है, और Hpu बंद है। ये तो बिल्कुल सही बात है कि Hpu बंद है, ठीक है। अब सरकार के फैसले के इंतज़ार, तो पूरी न्यूज़ यहाँ पर देखते हैं किस प्रकार से रहने वाला है, ठीक है, किस प्रकार से ये न्यूज़ रहने वाली है। तो ये कुछ इस तरह से है। हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने 17 अगस्त से जो है अंडर ग्रेजुएट के छठे सेमेस्टर एग्ज़ाम करवाने के लिए डेट शीट निकाली है। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि डेट शीट आ चुकी है। हाँ, वो है टेंटेटिव डेट शीट, अभी रिवाइज नहीं है, फाइनल नहीं है, ठीक है। अभी वो टेंटेटिव डेट शीट है, बट आ गई है। 17 से आपके एग्ज़ाम है, चाहे वो न्यू बैच है चाहे वो ओल्ड बैच है, ठीक है। जबकि अब लगातार तीसरी बार से टालने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। तो आपको बता दूं अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन कुछ भी नहीं है कि इसको कैंसिल कर दिया गया है, ठीक है। एचपी प्रशासन का कहना है कि अगर सरकार उन्हें परीक्षाएं टालने के लिए कहती है तो वह फिर से संभावित डेट शीट को बदल देंगे। अगर गवर्नमेंट अगर उनको बोलती है कि परीक्षाएं ना करवाए तो वो फिर से जो है डेट शीट को बदल देंगे। और ये ऐसा जो है दोस्तों तीसरी बार होगा, क्योंकि ये तीसरी बार जो है डेट शीट उन्होंने टेंटेटिव डेट शीट जो है अपलोड की है। पहले भी दो बार जो है डेट शीट उन्होंने अपलोड की थी, बट कोरोना की वजह से ही उनको कैंसिल करना पड़ा था एग्ज़ाम को, ठीक है। Hpu के बंद होने से गैर शिक्षक कर्मचारियों को भी होम क्वारंटाइन रहने को कहा गया है। तो अब ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि विश्वविद्यालय की परीक्षा शाखा में कैसे काम होगा, परीक्षाओं को कोरोना संकट में कैसे कंडक्ट करवाया जाएगा, इस पर अभी तक तो कोई भी खास योजना तैयार नहीं की गई है। विश्वविद्यालय को स्नातक डिग्री कोर्स में बीए, बीएससी, बीकॉम अंतिम छठे सेमेस्टर पहले और दूसरे वर्ष BBA, BCA, B vocational, BFA, integrated law course के अलावा शास्त्री जैसे कोर्स भी कोर्स की परीक्षाएं भी करवानी हैं, जबकि अभी सिर्फ छठे सेमेस्टर की परीक्षाएं करवाने का ही निर्णय हुआ है। तो दोस्तों अभी फर्स्ट सेकेंड ईयर के बारे में कोई भी इन्फो अभी तक नहीं है, उनके बारे में कोई भी अपडेट नहीं है, ठीक है। और अभी जो है फ़िलहाल सेमेस्टर सिस्टम के स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम इन्होंने उनकी ही डेट शीट जारी की है, चाहे वो ओल्ड बैच हो चाहे वो न्यू बैच हो, उनकी डेट शीट जो है उन्होंने टेंटेटिव डेट शीट जारी की है ओनली सेमेस्टर सिस्टम के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। और हाँ, आपको एक और इम्पोर्टेंट मैं बता दूं यहाँ पर बात कि कल जो है 30 तारीख है और कल है कैबिनेट की मीटिंग, तो हो सकता है कि इसमें कुछ उसके ऊपर फैसला ले लिया जाए कि एग्ज़ाम कंडक्ट करवाने हैं या नहीं करवाने हैं, फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का क्या होगा, ठीक है। तो कल जैसे ही कैबिनेट मीटिंग होगी मैं आपके लिए अपडेट लेकर आ जाऊंगा, ठीक है। तो 17 अगस्त से शुरू होनी है परीक्षाएं। एक बार फिर से सरकार के फैसले पर परीक्षाओं को करवाने का निर्णय टिका हुआ है। तो अभी गवर्नमेंट के फैसले पर जो है इन परीक्षाओं का निर्णय जो है टिका हुआ है कि आपके एग्ज़ाम होंगे या नहीं। तो पहले सरकार जो है की तरफ से आदेश आए थे कि एम एच आर डी की गाइडलाइंस के मुताबिक परीक्षाएं करवाई जाएं। इसके लिए विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से 17 अगस्त से परीक्षाएं करवाने की डेटशीट जारी की गई। एचपीयू के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर जी एस नेगी का कहना है कि परीक्षाएं करवाने के लिए सरकार के आदेश हुए थे, अब परीक्षाएं करवानी है या नहीं इस पर भी सरकार ही फैसला लेगी। फिलहाल हमने संभावित डेटशीट जारी कर दी है। तो जी हाँ दोस्तों, इन्होंने डेटशीट जारी कर दी है। लगातार परीक्षाएं करवाना आसान नहीं। तो आगे देखते हैं, एचपीयू की ओर से परीक्षाएं 22 दिन तक करवाई जाएंगी। 17 अगस्त की को परीक्षाएं शुरू होंगी, वहीं 8 सितंबर को परीक्षाएं समाप्त होंगी। फिलहाल अभी सिर्फ छठे सेमेस्टर की ही परीक्षाएं करवाई जा रही हैं, ठीक है। छठे मतलब फाइनल की हैं और रीअपियर की भी हैं, फोर्थ सेकंड की, उसके अलावा ओल्ड बैच की भी है, ठीक है। आ, सभी second fourth six old batch की भी हैं, हाँ यहाँ पे दिया गया है, करवाई जाएंगी। और परीक्षार्थियों को करीब 8 पेपर देने होंगे, सुबह 9 बजे से 12 बजे तक और शाम के सेशन में दोपहर 2 बजे से। ये तो सभी को पता है कि आ, दो सेशन में एग्ज़ाम होते हैं, सुबह और दोपहर को, शाम को, ठीक है। तो ऐसे में हर दिन लगातार परीक्षाएं नहीं करवाना संभव नहीं है, परीक्षाएं करवाना संभव नहीं है। और तीसरा यहाँ पे पॉइंट है कि परीक्षा सेंटर तक पहुँचना ही मुश्किल। अगर प्रशासन की ओर से परीक्षाएं करवा भी दी जाती हैं तो सबसे बड़ी दिक्कत छात्रों को एग्जामिनेशन सेंटर तक पहुंचने की है। छात्रों को परीक्षा सेंटर, सेंटर तक बसों में या फिर अन्य ट्रांसपोर्ट साधनों के माध्यम से पहुंचना पड़ेगा। इससे संक्रमण का खतरा और ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसलिए छात्रों की मांग है कि फ़िलहाल परीक्षाएं नहीं करवाई जाएं। एसएफआई और एबीवीपी ने इस मामले में प्रशासन को कई बार ज्ञापन भी सौंपे हैं। इसके बावजूद भी प्रशासन ने परीक्षाओं को करवाने के लिए डेट शीट जारी कर दी है। तो ये दोस्तों आज न्यूज़पेपर में आया था, ठीक है, कि डेट शीट बदल सकती है। अभी ऐसा हुआ नहीं है, अभी जैसी ही डेट शीट है आपकी, जैसी भी डेट शीट है वैसी ही अभी रहने वाली है, ठीक है, कोई चेंज उसमें नहीं है। बस ये आपको बताने का इतना ही मेरा मकसद था कि आपको पता चल सके कि क्या यहाँ पर हो रहा है, ठीक है, क्योंकि न्यूज़ कम ही आती है एचपीयू की ऑफिशियल अपडेट में, तो अभी ये आया है, ठीक है, न्यूज़पेपर में, ठीक है। तो दोस्तों ये थी अभी की लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.